Guys, this is Krishna Vasisht and you are listening to me on my official YouTube channel Tet's Guru। और आज हम डिस्कस करने वाले हैं CTET 2016 का CDP क्वेश्चन पेपर। ये पेपर फर्स्ट है यानी कि प्राइमरी लेवल, और डिस्कस करेंगे आज क्वेश्चन नंबर फर्स्ट से लेके क्वेश्चन नंबर 15 तक, और अच्छे से एक्सप्लेन करूंगा, सारे ऑप्शन को अच्छे से एक्सप्लेन करूंगा, जो ऑप्शन होगा उसको भी अच्छे से एक्सप्लेन करूंगा और जो ऑप्शन नहीं है उसको भी अच्छे से एक्सप्लेन करेंगे। ठीक है, तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं वीडियो को। नमस्कार दोस्तों, आप मुझे सुन रहे हैं मेरे अपने official YouTube channel Tet's Guru पर, और मेरा नाम है कृष्णा वशिष्ठ। और आज हम करने वाले हैं 2016 का क्वेश्चन पेपर है, ये प्राइमरी लेवल पेपर है। ठीक है, फर्स्ट पेपर फर्स्ट है, आप देख पा रहे हैं मेरे पास you set है आज इसको, और यहाँ पे हम डिस्कस करते हैं child Development and pedagogy. अच्छे से समझेंगे, एक एक क्वेश्चन को अच्छे से समझाऊंगा, पूरे एक्सप्लेनेशन के साथ समझाऊंगा। ठीक है, चारों ऑप्शन को अच्छे से एक्सप्लेन करेंगे। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले जो है मैं जाता हूं अपनी फर्स्ट स्लाइड पे। देखो, पहला क्वेश्चन आप लोगों के सामने है, learning is an active process because. Learning जो है सीखने की एक प्रक्रिया है, एक सक्रिय प्रक्रिया है, क्योंकि, तो आपको जवाब देना है, आपके सामने ऑप्शन हिंदी में भी है और इंग्लिश में भी है, तो आप देख लें, सीखना एक सक्रिय प्रक्रिया है क्योंकि learning take place when there is some information given to the learner. सीखना तब होता है जब शिक्षार्थी को जानकारी दे दी जाए। तो ये ऑप्शन यहाँ पे इतना अप्रोप्रिएट नहीं लग रहा है। ठीक है, let me change my marker first. ये ऑप्शन यहाँ पे इतना अप्रोप्रिएट नहीं लग रहा है क्योंकि देखो, लर्निंग एकमात्र एक यही जरिया नहीं है कि हम आपको बता दें और आप सीख जाएं। जैसे फॉर एग्जांपल मैं आपको यहाँ पे पढ़ाता हूँ child Development and pedagogy, तो आप जो है मैं जस्ट बता दूँ आप सीख जाएं, ऐसा तो पॉसिबल नहीं है। तो ये ऑप्शन जो है यहाँ पे नहीं हो सकता। उसके बाद लर्निंग रेफर्स टू मेमोराइजेशन, तो यहाँ पे जो मेमोराइजेशन है वो वर्ड आ गया है, तो आपका सेकंड ऑप्शन भी नहीं हो सकता। ठीक है, उसके बाद बात करते हैं knowledge is constructed by the learner by acting upon it. तो ये यहाँ पे चीज़ काफ़ी सही लग रही है क्योंकि लर्निंग क्या है, सीखना क्या है, अगर सीखने वाला जो बंदा है, जो लर्नर है, वो चीज़ को ले रहा है, जो सीख रहा है और उस पर एक्शन भी ले रहा है साथ में, ठीक है, तो ही लर्निंग जो है कंप्लीट हो सकती है। अदरवाइज अगर एक्शन नहीं लेगा तो लर्निंग नहीं होगी। ठीक है, मतलब कोई चीज़ कोई टीचर सिखा रहा है बच्चों को, तो उस पर अगर वो प्रैक्टिस नहीं करेगा, उसको रिवाइज नहीं करेगा, उसको बार बार उस क्वेश्चन को सोल्व नहीं करके देखेगा, तो लर्निंग कहाँ से होगी। अगर जस्ट एक बार ही करके छोड़ देगा तो ये तो पॉसिबल नहीं है कि लर्निंग हो जाए।
ठीक है, तो ये तो पॉसिबल नहीं है कि लर्निंग हो जाए। तो कहने का मतलब ये है बेसिकली कि जो लर्निंग है आपकी उसमें एक्शन भी लेना पड़ता है। ठीक है, लर्नर को एक्शन भी लेना पड़ता है अपने ज्ञान का निर्माण करने के लिए। तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर थर्ड। ठीक है, मूव करते हैं जल्दी से। क्वेश्चन नंबर सेकंड आपके सामने है स्क्रीन पर, आप देख सकते हैं। In the context of students readiness to learn it is important for the teacher to, ठीक हो, सीखने के लिए बच्चे की तैयारी के संदर्भ में एक शिक्षक के लिए यह महत्वपूर्ण है। ठीक है, कोई बच्चा सीखना चाहता है, कुछ चीज़ सीखना चाहता है, तो रेडीनेस टू लर्न के कॉन्टेक्स्ट में एक टीचर को क्या करना चाहिए। ठीक है, सबसे पहले ऑप्शन है आपके पास अधिगम के प्रति बच्चे को अभि बच्चे के अभिप्रेरण को मापना, बच्चे बच्चों पर तैयारी का नियम लागू करना। देखो बच्चों पे तैयारी का नियम हम डायरेक्टली थोड़ी ना लागू कर देंगे। हमारे हम जैसे हम टीचर हैं, हमारे पास कोई स्टूडेंट आता है कुछ चीज़ सीखने, अब सीखने आता है तो हम जो है डायरेक्टली लॉ ऑफ रेडीनेस उसके ऊपर यूज़ नहीं कर सकते, ध्यान रखना इस चीज़ का। ठीक है, हम सबसे पहले उसकी पुरानी नॉलेज को चेक करेंगे, डायरेक्टली कैसे आप लॉ ऑफ रेडीनेस लगा दोगे। ठीक है, उसके बाद access the assess the general knowledge of the student, student की जनरल नॉलेज को असेस करोगे। अरे कोई चीज़ सीखने आ रहा है, जी के सीखने थोड़ी ना आ रहा है वो। ठीक है, जनरल नॉलेज तो क्वेश्चन में दिया नहीं हुआ है। डिस या डिसरिगार्ड स्टूडेंट्स प्रीवियस नॉलेज, आप स्टूडेंट की प्रीवियस नॉलेज को डिसरिगार्ड कर देंगे, मतलब ध्यान ही नहीं देंगे, इग्नोर कर देंगे, तो ये तो बिल्कुल ही नेगेटिव सेंस बन रही है इस चीज़ की। तो इसका जो दोस्तों राइट आंसर है option number first, option number first इसका राइट आंसर है। ठीक है, आगे समझ में आपको, चलें आगे। ठीक है, मतलब आप क्या करोगे, अधिगम के लिए जो बच्चा आ रहा है कुछ चीज़ सीखने के लिए, आप उसकी सबसे पहले मोटिवेशन चेक करोगे कि बच्चे जो हैं मोटिवेट कितना है, बच्चा अभी प्रेरित कितना है, उस चीज़ को कितना सीखने के लिए कितना एक्साइट है। अब अगर आप एक टीचर है तो इस तरीके को आप जो है अपनी क्लास में भी अप्लाई कर सकते हो। अगर आप कोई नई चीज़ सिखा रहे हो बच्चों को तो आप सबसे पहले बच्चों को मोटिवेट करें। बच्चों को जब मोटिवेट करेंगे तो बच्चे सीखने के लिए अभिप्रेरित होंगे, ठीक है, और अच्छे से सीखेंगे। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड की, आपके सामने है स्क्रीन पर देख लें। इन एन इफेक्टिव क्लासरूम, एक क्लास, एक इफेक्टिव क्लासरूम क्या होता है, एक प्रभावी क्लासरूम, ठीक है, एक बहुत ही अच्छा क्लासरूम, कक्षा। तो एक इफेक्टिव क्लासरूम के अंदर बेसिकली क्या चीज़ होती है, the student are in competition. देखो कंपटीशन वर्ड आ गया यहाँ पे, तो बिल्कुल ये तो नेगेटिव सेंस की तरफ जा रहा है, तो इसको तो हटाए दो आप यहाँ से। ठीक है, मैं यहाँ पे आपको तरीके बता रहा हूँ कि आपको लंबे लंबे ऑप्शन पढ़ना भी ना पड़े और आपका काम भी बन जाए। ठीक है, second, the teacher prepares a lesson, presents it is it as as lecture and discourage discussion. देखो डिस्करेज वर्ड आ गया है तो आप इसको भी हटा सकते हो, डिस्करेज एक नेगेटिव वर्ड है, आप सभी को पता है। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट भी नहीं हो सकता, ऑप्शन नंबर सेकंड भी नहीं हो सकता।
The option number third, the teacher encourages discussion. देखो टीचर जो है वो किसी भी डिस्कशन को इनकरेज करे, ठीक है, और बच्चों को प्रेरित करे कि सभी जो है बढ़ चढ़ के उस डिस्कशन में भाग लें, ठीक है, और सारे जो हैं डायलॉग करें, एक दूसरे से बातें करें, डिस्कशन करें। और बेसिकली टीचर का काम क्या है कि उसकी प्रीवियस नॉलेज को बैकग्राउंड से जोड़े। बच्चे जो लास्ट क्लास में सीख के आए हैं, जो लास्ट कॉन्सेप्ट उन्होंने याद किया हुआ है, उसकी नॉलेज को कनेक्ट करें वो, ठीक है। एक टीचर का अच्छा काम ये है। तो ऑप्शन यहाँ पे हो जाएगा third is the right answer. Fourth option भी आप देख सकते हैं, the student passively, passively word जो है नेगेटिव माना जाता है कि आराम से बैठे बैठाए जस्ट लर्निंग हो, तो बैठे बैठाए तो कुछ भी नहीं होता, आप सभी को पता है, मेहनत करनी पड़ती है। तो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर थर्ड। मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्थ की तरफ। आपके सामने है children develop interest in the classroom. एक बच्चा जो है कक्षा में अपना इंटरेस्ट डेवलप करता है, रुचि विकसित करता है, कब करेगा? ऑप्शन आपके सामने है, शिक्षक केवल अच्छे विद्यार्थी का पक्ष लेता है जब करेगा, या फिर शिक्षक प्रत्येक शिक्षार्थी को भाग लेने के लिए प्रोत्साहित तथा प्रशंसा करेगा, या फिर शिक्षक जो है बड़ी कक्षाओं में अपने मित्रों के साथ बैठते हैं, वे बड़ी कक्षाओं में अपने मित्रों के साथ बैठते हैं, उन्हें गृह कार्य नहीं मिलता। क्वेश्चन था बच्चे शिक्षा में रुचि विकसित करते हैं जब, देखो पहला ऑप्शन नहीं हो सकता, शिक्षक केवल अच्छे शिक्षार्थियों का पक्ष लेता है, तो ये तो बिल्कुल मतलब देखो पक्षपात तो टीचर करता ही नहीं है बेसिकली, तो अपने आप में ही गलत बात है। उसके बाद सेकंड, शिक्षक प्रत्येक शिक्षार्थी को भाग लेने के लिए प्रोत्साहित तथा प्रशंसा करता है, तो ये ऑप्शन यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट बैठ रहा है, ऑप्शन नंबर सेकंड, कि जो टीचर है वो इंकरेज करे हर स्टूडेंट को पार्टिसिपेट करने के लिए, ठीक है, तो फिर जो है सारे के सारे स्टूडेंट जो है पार्टिसिपेट करेंगे। अगर टीचर ही इंकरेज नहीं कर रहा है तो फिर पार्टिसिपेशन क्यों करेंगे स्टूडेंट्स? तो सबसे पहले टीचर का काम ये बन जाता है कि वो पार्टिसिपेशन करवाए, और करवाने के लिए बच्चों को मोटिवेट करना पड़ेगा, बच्चों को बच्चों की प्रशंसा करनी पड़ेगी, लेकिन झूठी प्रशंसा नहीं है, वास्तव में जो रियल पिक्चर है वही बच्चों को दिखाओ, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर सेकंड इसका राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्थ की तरफ। A children enters the school, जब बच्चे जो हैं विद्यालय में आते हैं तो बेसिकली क्या होता है, तो ऑप्शन आपके सामने थोड़े से बड़े ऑप्शन हैं, आप देख लो। They should be told that school has a different language, तो बिल्कुल भी नहीं कि उनको ये बताना चाहिए कि भाई स्कूल के अंदर है ना डिफरेंट लैंग्वेज बोली जाती है, आप उसी लैंग्वेज में बात करोगे, आप अपनी मदर टंग को छोड़ दोगे, तो ये तो बात नहीं बनी यहाँ पे, बिल्कुल नेगेटिव चीज़ है। Their parents should be told to use only the language of the school at home, बिल्कुल गलत बात है कि भाई उनके माता पिता को बताओ, अभिभावक को बताओ कि भाई घर पर केवल विद्यालय की भाषा को ही इस्तेमाल करें, कि जो विद्यालय में बोली जाती है वही भाषा घर पे बोले।
Option number third, they should allow to speak in their mother tongue because expression is important. तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर थर्ड कि बच्चों को आप जो है खुली अपॉर्चुनिटी दें कि बच्चे जो हैं अपनी मदर टंग में बात करें, एक्सप्रेस करें, कम से कम उनका कम्युनिकेशन लेवल अच्छा होगा और मोर इंपॉर्टेंटली बच्चा जो है कंफर्टेबल फील करेगा। अगर आप जैसे बच्चा हिंदी बोलता है और स्कूल में अगर इंग्लिश स्पीकिंग, अगर इंग्लिश में बात होती है, अगर बच्चों को आप कंपेल करोगे, मजबूर करोगे कि बेटा आप इंग्लिश में ही बात करो, तो बच्चा जो है कहीं ना कहीं कंफर्टेबल फील नहीं कर पाएगा। ठीक है, उसके बाद बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स की तरफ, जल्दी से चलते हैं। Which one of the following best describe a teacher role. इनमें से कौन सा ऐसा ऑप्शन है जो टीचर के रोल को बहुत ही अच्छे तरीके से वर्णन करता है? The teacher should focus primarily on the knowledge given in the text book. तो केवल टेक्स्ट बुक की नॉलेज टीचर बताए, ये बहुत ही अच्छी बात नहीं है। The teacher should maintain her regards, परिश्रम पूर्वक उसको अपने रिकॉर्ड जो है मेंटेन करने चाहिए। तो केवल टीचर का काम यही नहीं होता, काफ़ी कुछ होता है, बच्चों को सिखाना भी तो है। The general attitude of the teacher should be promote a feeling of security among the children. तो बिल्कुल सही बात है, option number third is the correct answer. एक शिक्षक को जरूरी है कि वो सामान्य अभिवृत्ति बच्चों में सुरक्षा की भावना को बढ़ावा देने वाला होना चाहिए। देखो, अगर एक टीचर है और वो बच्चों को पढ़ाना चाहता है तो देखो सबसे पहले टीचर को चाहिए कि बच्चों को सबसे पहले कंफर्टेबल करे, ठीक है, और सेकंड चीज़ बच्चों को सुरक्षा की भावना दे। कई बार क्या होता है कि बच्चे जो हैं डरते हैं टीचर से। देखो डर के माहौल में कभी भी अधिगम नहीं हो सकता, कभी भी लर्निंग पॉसिबल ही नहीं है, आप करके देख लो, होगी ही नहीं, ठीक है। तो एक शिक्षक को सबसे पहले चाहिए बच्चों को कंफर्टेबल करे, कंफर्टेबल होंगे तो फिर वो सिक्योरिटी अपने आप को सिक्योर फील करेंगे, और जब अपने आप को सिक्योर फील करेंगे तो अपने आप को खुल के वो एक्सप्रेस करेंगे, ठीक है। तो आपको बात समझ में आ गई। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर सेवेंथ। तो ये रहा क्वेश्चन नंबर सेवेंथ आपके सामने। How can the teacher promote problem solving skill in the student. एक टीचर जो है प्रमोट कैसे करेगा प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल को बच्चों के अंदर, ठीक है। ऑप्शन आपके सामने है, by making use of chalk and board method, तो बिल्कुल भी नहीं, ये तो बिल्कुल एक नैरो मीनिंग वाला आंसर हो गया। उसके बाद by providing student with diverse material and encouraging them to explore their materials, बिल्कुल सही बात है, option number second is the right answer, कि शिक्षार्थियों को विविध पदार्थ उपलब्ध कराकर तथा उन्हें अपनी सामग्री का अन्वेषण करने के लिए प्रोत्साहन देना, ठीक है। तो बेसिकली एक टीचर जो है बच्चों के अंदर प्रॉब्लम स्किल डेवलप कर पाएगा उसी कंडीशन में जब बच्चों को जो है वो ऐसे मटेरियल प्रोवाइड करे जो कि डाइवर्स हों, अलग अलग तरह के हों और रियल सिचुएशन के ऊपर बेस्ड होने चाहिए, और बच्चों को अपॉर्चुनिटी दे कि बेटा इनको सोल्व करो, और जहाँ पे बच्चों को कन्फ्यूज़न है आप जो है उसको टाइमली स्कफोल्डिंग प्रोवाइड करो, ठीक है, सहायता करो। यही टीचर का एक काम है सहायक के तौर पे, ये नहीं कि सारे मटेरियल को खुद ही सोल्व कर दिया। तो बच्चों को जो है डाइवर्स मटेरियल देना है, आपको अलग अलग तरह का मटेरियल देना है, एक तरह का मटेरियल नहीं देना है। इससे बच्चों की डाइवर्स थिंकिंग डेवलप होगी और डाइवर्स थिंकिंग डेवलप होगी तो बच्चों की सृजनात्मक सोच बढ़ेगी, ठीक है। मतलब डाइवर्स सृजनात्मक सोच एक ही चीज़ है by the way. Option number third, by giving them continuous practice questions and laying stress on drill only, कि केवल उनसे प्रैक्टिस कराओ तो ये तो स्ट्रेस बढ़ाएगा उनके ऊपर। By promoting discipline among her student, तो बच्चे जो हैं स्कूल में आते हैं, बच्चे किसी आर्मी को थोड़ी ना ज्वाइन करने के लिए आते हैं कि भाई हाँ भाई उनको वहाँ पे डिसिप्लिन में रखना है। तो बेसिकली उनको हमें पढ़ाना है। अब वो पढ़ाना जो है टीचर अपने तरीके से देखेगी, बच्चे जो है एंजॉय भी करें, ठीक है, सारी चीज़ें हों, अपनी नॉलेज को कंस्ट्रक्ट भी करें। उसके बाद बात करते हैं क्वेश्चन नंबर एट की तरफ चलते हैं जल्दी से, आपके सामने स्क्रीन पर है। Children formulate their own strategies for learning in this context teacher. देखो कई दफ़ा क्या है, बच्चे जो हैं अपनी ही अपने ही तरीके का एक स्ट्रेटजी फॉर्मुलेट कर लेता है, ठीक है, मतलब अपने ही स्ट्रेटजी को फॉर्म कर लेता है। टीचर की बात को वो अच्छे से, मतलब बात तो सुनता है लेकिन टीचर की बात सुनने के बाद अपने ही तरीके से वो पढ़ना स्टार्ट कर देता है। तो इस संदर्भ में शिक्षक को क्या करना चाहिए? नीड्स टू डिस्कार्ड चिल्ड्रंस, देखो डिस्कार्ड वर्ड आ गया यहाँ पे, तो उस ऑप्शन को हटा दो क्योंकि डिस्कार्ड तो बिल्कुल आई नहीं, मतलब एक अपराध है साइकोलॉजी के अंदर, आप समझ सकते हैं। Needs to understand the children strategy and discuss and have a dialogue with children. देखो इसका जो राइट आंसर है बिल्कुल सही बात है ऑप्शन नंबर सेकंड, कि बच्चों की युक्तियों को समझना तथा उनके साथ उन पर चर्चा और संवाद स्थापित करना चाहिए। एक टीचर को यही एक काम करना चाहिए कि बच्चों की मेंटेलिटी को समझे कि बच्चों के अंदर इंडिविजुअल डिफरेंसेस होते हैं। अब आपने एक बात बता दी, ठीक है, बच्चों इस तरीके से पढ़ना है, तो बच्चा जो है काफ़ी कुछ पढ़ेंगे और काफ़ी कुछ अपने तरीकों से करने की कोशिश करेंगे। तो जब वो अपनी एक युक्तियाँ फॉर्मुलेट कर लेते हैं तो आपको उनको बढ़ावा देना चाहिए, ठीक है, कम से कम वो अपनी सेल्फ स्टडी तो कर रहे हैं, अपने तरीके से तो चीज़ों को करने की कोशिश कर रहे हैं। तो second is the right answer. बाकी ऑप्शन को देख लेते हैं। Should give the children a long lecture, बिल्कुल बात नहीं, ये तो बिल्कुल बोरिंग काम हो जाएगा। वै, वैसे ही बच्चे जो है लेक्चर को जो है बिल्कुल बोर समझते हैं। Should motivate the children to strictly follow the procedure, भाई अपनी बात को मनवाना ये कहाँ तक सही है। तो आजकल वैसे स्टडी जो है लर्नर सेंटर्ड है, चाइल्ड सेंटर्ड है, तो टीचर सेंटर्ड तो रही नहीं है कि टीचर जो है अपनी बात को ज़बरदस्ती बनवाएगा। तो इसका जो राइट आंसर है वो ऑप्शन नंबर सेकंड हो जाएगा। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ये रहा आपके सामने स्क्रीन पर, जल्दी से बताएं।
Which one of these factors plays a very important role in learning, इनमें से कौन सा कारक सीखने में अति महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है? ठीक है, केवल जेनेटिक मेकअप या फिर फिजिकल इंफ्रास्ट्रक्चर या फिर सोशल कॉन्टेक्स्ट एंड इमोशंस या फिर मैच्योरेशन एंड फिजिकल अपीयरेंस। देखो बच्चों, इसका जो राइट आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर थर्ड, सामाजिक संदर्भ तथा संवेग। ठीक है, सोशलाइजेशन और इमोशन ये दोनों ही जो है अच्छी महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है किसी भी बच्चे का अधिगम के अंदर। बाकी सारी चीज़ें आप देख सकते हो, जेनेटिक और physical infrastructure, genetic important role है लेकिन जेनेटिक के साथ एनवायरनमेंट को देखना पड़ता है। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर नाइन के, क्वेश्चन नंबर नाइन के अंदर option number third is the right answer. बात करते हैं क्वेश्चन नंबर टेंथ की। बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है, जल्दी से बताएं। Early childhood refers to the period from, जो अर्ली चाइल्डहुड है वो कौन से पीरियड को रेफर करता है? तो इसका बिल्कुल राइट आंसर है first option is the right answer हो जाएगा, दो से आठ वर्ष तक। ठीक है, बाकी आप देख सकते हैं, बड़े आराम से एक्सक्लूड कर सकते हो आप उन्हें। उसके बाद बात करते हैं knowing about principles of growth and development is important for a teacher because, किसी शिक्षक के लिए वृद्धि और विकास के सिद्धांतों के बारे में जानना महत्वपूर्ण है क्योंकि, किसी शिक्षक के लिए वृद्धि और विकास के सिद्धांतों के बारे में जानना महत्वपूर्ण है क्योंकि, मतलब किसी कोई भी टीचर है वो प्रिंसिपल अच्छे तरह से समझे डेवलपमेंट के, तो क्यों आवश्यक है इतना? The knowledge would help the teacher to segregate the child, तो ये तो बिल्कुल गलत बात हो जाएगी, सेग्रीगेट हमें करना ही नहीं है। The teacher would be able to create a good impression, good impression जमाना ये अपने आप में एक छोटी सी बात है। This knowledge would help the teacher to provide the children with appropriate learning opportunity, बिल्कुल सही बात है। अगर उसको प्रिंसिपल पता होंगे डेवलपमेंट में, डेवलपमेंट के, तो वो बच्चों की प्रॉब्लम को अच्छे से समझेगा। ठीक है, तो इसका जो राइट आंसर है option number third is the right answer. बात करते हैं ऑप्शन नंबर क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व की। A child's development is a result of, बच्चे का विकास परिणाम क्या है? बच्चे का विकास परिणाम है बेसिकली किसका कॉम्बिनेशन है? ये क्वेश्चन भी काफ़ी बार आ चुका है। Option number second is the right answer, a combination of heredity and environment. Heredity और एनवायरनमेंट का इंटरप्ले है, अंतक्रिया है दोनों के बीच की। ठीक है, याद रखना हेरिडिटी कभी अकेले कंट्रीब्यूट नहीं करती है और एनवायरनमेंट भी कभी अकेले कंट्रीब्यूट नहीं करेगा, दोनों की अंतक्रिया होगी, दोनों का इंटरेक्शन होना चाहिए। Option number question number thirteen, children बच्चे क्या हैं? Are born unruly and need to be civilized by the society, तो फिर स्कूल का क्या काम हो जाएगा? ऑप्शन नंबर फर्स्ट नहीं है answer. Are a gift of God mean to be whisper, worshipped, sorry ये भी नहीं होगा। Option number third, are influenced by social and cultural context by they grow up in. बिल्कुल सही बात है, जिस सामाजिक और सांस्कृतिक सांस्कृतिक संदर्भ में बढ़ते हैं उन्हें प्रभावित करते हैं। बच्चों को सबसे ज़्यादा देखो सोशल प्रभावित करता है, कल्चरल कॉन्टेक्स्ट प्रभावित करता है, जिस समाज के अंदर वो रहते हैं वो डायरेक्टली इन्फ्लुएंस करता है बच्चे के डेवलपमेंट में। ठीक है, बिल्कुल सही बात है, option number third is the right answer. Move करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टीन की तरफ। A five year old child fails to reason that when water is transferred from a tall and narrow glass to a wide container, the quantity of water remains the same. This is because एक पाँच साल का बच्चा है वह तर्क नहीं कर पाता कि जब पानी को ऊंचे और संकरे ग्लास से चौड़े बर्तन में डाला जाता है तो पानी की मात्रा उतनी ही रहती है। ऐसा इसलिए होता है कि देखो पाँच साल का बच्चा है तो अकॉर्डिंग टू पियाजे उसके अंदर रिवर्सिबिलिटी थिंकिंग डेवलप ही नहीं हो पाई है। तो इसका जो राइट आंसर है वो ऑप्शन नंबर थर्ड है। उसको सिर्फ एक ही एस्पेक्ट पता है कि भाई हाँ पानी गिर रहा है, लेकिन पानी वाइड बर्तन से जो चौड़ा बर्तन है उसको उठा के वापस डालोगे तो वो चीज़ वो इंक्लूड नहीं कर पाता, उस चीज़ के समझ उसको नहीं हो पाती। तो रिवर्सिबिलिटी थिंकिंग बच्चों के अंदर डेवलप ही नहीं हो पाती, इस वजह से बच्चा जो है इस चीज़ को अच्छे से समझ नहीं पाता। ठीक है, बाकी ऑप्शन में आप देख सकते हो शी कैन नॉट सिम्बोलाइज, तो यहाँ पे जो प्रतीक हैं, जो डायग्राम जो वो सोचता है वो बात यहाँ पे हो ही नहीं रही है। यहाँ पे इमिटेशन की भी कोई बात नहीं है, तो ये ऑप्शन तो हो ही नहीं सकते बिल्कुल। Her behaviour is not goal directed, तो ये ऑप्शन भी यहाँ पे नहीं हो सकता। तो बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन की तरफ जल्दी से। While riding a bicycle a boy prompts his sister, drive fast, we will reach there earlier. He is showing an understanding of. एक साइकिल में जाते हुए कोई बच्चा अपनी बहन से कहता है तेज चलाओ, हम वहां जल्दी पहुंच जाएंगे। वह यह समझ प्रदर्शित कर रहा है। कौन सी समझ वह बच्चा शो कर रहा है? Symbolic thought, egocentric thinking, cause and effect, reversible thinking. तो इसका जो राइट आंसर है वो है cause and effect. Option number third is the right answer. देखो तेज चलाओ तो ये एक प्रकार का कोज है, और तेज चलाओ वहां पे जल्दी पहुंच जाएंगे तो ये एक प्रकार का इफेक्ट है। तो बच्चे को कोज और इफेक्ट के बारे में पता है। जैसे कि इस एक एग्जांपल मैं आपको अच्छे से और दे सकता हूँ कि बच्चे पाँच साल का बच्चा ये कहता है कि भाई बाहर जो है धूप में रखने से कपड़े सूख जाते हैं, जल्दी सूख जाते हैं। तो बच्चे को कोज भी पता है और बच्चे को इफेक्ट भी पता है कि भाई कोज ये है कि धूप में रखे हुए हैं कपड़े और इसका इफेक्ट क्या होगा कि ये जल्दी सूख जाएंगे। तो बच्चों को साइंटिफिकली चीज़ें यहाँ पे मालूम हो रही हैं। ठीक है, तो वो एनवायरनमेंट से अपने आप को इंटररिलेट कर पा रहा है बच्चा। ठीक है, तो कोज एंड इफेक्ट इसका सही सही आंसर है। तो बच्चों ये थे दोस्तों एक से लेके पंद्रह तक के क्वेश्चन, सोलह से लेके तीस तक के क्वेश्चन मैं करवाऊंगा पार्ट सेकंड में। तो प्लीज़ देखना इन आ, मेरी इन वीडियोस को, काफ़ी अच्छी लग रही हैं आपको, आपका काफ़ी प्यार मिल रहा है।
और अपने नोट्स बनाते हुए चलना। आप अपने नोट्स खुद बनाओगे तो काफ़ी अच्छा होगा, लेकिन अगर किसी दूसरे के नोट्स से पढ़ोगे तो वो इतनी चीज़ें को आप इंटरलेट नहीं कर पाओगे। पहले खुद समझोगे अच्छे से और फिर अपने नोट्स खुद बनाओगे, that is more more important. ठीक है, तो मिलते हैं सेकंड पार्ट में, जहां पे मैं आपको कराऊंगा 16 से लेके 30 तक के क्वेश्चन।